नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जितेंद्र चौधरी। स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Jk EduTech में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Yes Bank लिमिटेड के बारे में। और Yes Bank लिमिटेड के ऊपर मैं वीडियो अपडेट नहीं कर रहा था क्योंकि इसमें वैसी कोई गुड न्यूज़ नहीं थी, लेकिन आज Yes Bank लिमिटेड में एक धमाकेदार न्यूज़ निकल के आ रही है और ये न्यूज़ जानना आप लोगों के लिए बहुत ज़रूरी है। और उसी न्यूज़ के कारण जो है आज Yes Bank लिमिटेड में तकरीबन 4.41% की शानदार तेज़ी देखने को मिली। तो क्या Yes Bank लिमिटेड का शेयर ₹20 के ऊपर जाएगा या नहीं? अभी हमें Yes Bank लिमिटेड में क्या करना चाहिए? अभी हमें इसमें फ्रेश इन्वेस्टमेंट करना चाहिए या वेट करना चाहिए? क्योंकि आप सभी लोगों को पता है कि Yes Bank लिमिटेड का शेयर कभी निफ्टी 50 का शेयर हुआ करता था और निवेशकों का चहेता शेयर हुआ था। जितने भी स्टॉक मार्केट के निवेशक हैं वो Yes Bank लिमिटेड उनके जुबान पे पहले आता था। लेकिन 2020 में जब मार्केट में करेक्शन हुई कोविड के टाइम, तो उस समय मार्च 2020 में इसका शेयर पूरी तरह से क्रैश हो गया और एक ही दिन में 90% का करेक्शन हुआ। जब पता चला कि इसके जो फाउंडर थे मिस्टर राणा कपूर, वो जो है इस स्कैम में शामिल हुए थे, तो बैंक में घोटालों के कारण जो है बैड न्यूज आई और इसके चलते इसके जो निवेशक हैं आज भी आज भी इस उम्मीद में है कि जब मार्केट में बाजी पलटेगी तो Yes Bank लिमिटेड का शेयर उनके बाइंग प्राइस के ऊपर जाएगा और उनको अच्छा खासा मुनाफा होगा। और कई लोग तो ऐसे हैं जो 20 से 25 रुपए के लेवल पर काफ़ी बुरी तरह से फंसे हुए हैं। तो आज के इस वीडियो में पूरा एनालिसिस करेंगे और इस मुहिम में मेरा साथ देने के लिए दोस्तों प्लीज़ नीचे दिए गए सब्सक्राइब बटन पर क्लिक करके Jk EduTech को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि Jk EduTech की तरफ से स्टॉक मार्केट से रिलेटेड कोई भी नई वीडियो अपडेट हो तो उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक मिलता रहे। पिछले एक महीने के रिटर्न को देखेंगे तो पास्ट वन मंथ में Yes Bank लिमिटेड ने तकरीबन 12.70% का शानदार रिटर्न दिया है, लेकिन अभी भी ये शेयर 12 से 14 रुपये के बीच में फंसा हुआ है। पिछले एक साल का डाटा आप चेक करें तो पिछले एक साल में पाएंगे कि पूरे साल भर Yes Bank लिमिटेड 12 14 12 14 के बीच में टहल रहा है और 14 के ऊपर जा भी रहा है तो 16 के ऊपर से इसको जो है प्रेशर मिल रहा, मिल रहा है और वहाँ से स्टॉक फिर 12 रुपये के लेवल पर आ रहा है। तो जिस प्रकार आज मार्केट में तेज़ी थी तकरीबन 5% के करीब में, उसमें एक बहुत बड़ी न्यूज़ का इम्पोर्टेंट रोल है। तो सबसे पहले इस वीडियो में उस न्यूज़ को कवर करेंगे। तो आर गांधी गोपाल कृष्ण को जो है director on Yes Bank board में बनाया गया है RBI की तरफ से, are reserve bank of India की तरफ से दोस्तों, क्योंकि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के जो फार्मर डिप्टी गवर्नर थे mister R Gandhi and professor अनंत नारायण गोपाल कृष्ण, इनको जो है additional director on the board of Yes Bank Limited, यानी Yes Bank लिमिटेड के जो नए बोर्ड की गठन किया गया है उसमें इन दोनों को जो है नया बोर्ड ऑफ डायरेक्टर का जो है बनाया गया है एडिशनल डायरेक्टर के रूप में। और एस पी जैन जो institute of management and research firm के हैं, उन्हें जो है Yes Bank लिमिटेड में जो है एडिशनल डायरेक्टर के रूप में बनाया गया था और उनका कार्यभार दोस्तों 2023 तक है। आपको याद होगा कि पिछले साल जब 2020 में कोविड के टाइम 13 मार्च को Yes Bank लिमिटेड का शेयर जब क्रैश हुआ था तो उस समय जो है Yes Bank लिमिटेड ने 13 मार्च 2020 को रिकंस्ट्रक्शन स्कीम के लिए RBI के पास एक अनुमति भेजी थी। RBI से अनुमति मांगी थी कि हमें जो है अपने रिकंस्ट्रक्शन कंपनी का गठन करेंगे और जितने भी bad JC Flower ARC, JC Flower ARC में Yes Bank लिमिटेड ने तीन सौ पचास रुपये का इन्वेस्ट करके 20 परसेंट की हिस्सेदारी जो है एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी लिमिटेड में खरीदी है। तो जब एआरसी का प्लान Yes Bank लिमिटेड की तरफ से RBI के सामने रखा गया तो RBI ने इसे रिजेक्ट कर दिया, क्योंकि एआरसी के थ्रू जब कोई कंपनी प्रपोजल डालती है तो जितने भी बैड लोन्स होते हैं, जो उसके बाकी कर्जे होते हैं, वो कंपनी साम दाम दंड भेदभाव किसी भी तरीके से उन कर्जदारों से जो है वसूलती है। तो Yes Bank लिमिटेड का जो स्टेट पूल ऑफ अराउंड यानी state bank limited, Yes Bank limited का जो बैड एनपीए है तकरीबन अड़तालीस हज़ार करोड़ के करीब में है और इसके एमडी मिस्टर प्रशांत कुमार इस बैड एनपीए को सेल करना चाहते हैं। और जैसे ही दोस्तों एआरसी एसेट रिकंस्ट्रक्शन कंपनी के द्वारा अड़तालीस हज़ार करोड़ का ये बैड एनपीए सेल हो जाता है बाय the way, तो फिर इस कंपनी का शेयर रॉकेट बनता हुआ दिखाई देगा। लेकिन उससे पहले अभी हमें इस stocks में क्या करना चाहिए, क्योंकि बहुत से लोग मुझे व्हाट्सएप पर कमेंट कर रहे हैं कि सर Yes Bank लिमिटेड में क्या करें, Yes Bank लिमिटेड के ऊपर आप वीडियो अपडेट नहीं दे रहे थे और आज Yes Bank लिमिटेड में शानदार तेज़ी देखने को मिली है। क्या Yes Bank लिमिटेड के अच्छे दिनों की वापसी हो चुकी है? क्या हम इसके शेयर्स को खरीद लें या अभी और इंतज़ार करें? देखिए दोस्तों, Yes Bank लिमिटेड के जिस तरह से फंडामेंटल्स हैं काफ़ी अच्छे हैं, लेकिन जो घोटालों के कारण बैंक जो है बुरी तरह से बर्बाद हो गया था। लेकिन पिछले कुछ क्वार्टर का डेटा चेक कीजिए करेंगे तो आप पाएंगे कि Yes Bank लिमिटेड अब पहले जैसा नहीं रह गया। क्योंकि होता क्या है कि जब हम किसी stocks को भागते हुए stocks को ख़रीद लेते हैं और बिना रिसर्च किए, तो बाद में क्या होता है कि जब शेयर गिरता है तो हमारे हाथ पांव फूलने लगते हैं। तो ऐसा काम आपको नहीं करना है किसी भी शेयर्स को ख़रीदने से पहले, चाहे वो कितना भी बड़ा मल्टीबैगर या कितना भी बड़ा पेनी स्टॉक्स या कितना भी तेज़ रफ्तार से भागता हुआ शेयर हो, पहले उसके बारे में रिसर्च कीजिए, उसके बाद दोस्तों निवेश कीजिए उस शेयर में। तो आप आएंगे मार्केट कैपिटल देखिए, ये कोई पेनी स्टॉक नहीं है दोस्तों, क्योंकि पेनी स्टॉक्स का मार्केट कैप एक हज़ार, दो हज़ार, दस हज़ार करोड़ का होता है। इसका मार्केट कैप इसका मार्केट कैप दोस्तों पैंतीस हज़ार छः सौ अट्ठाईस करोड़ रुपए का है और सोलह रुपये बीस पैसे इसकी बावन वीक का हाई प्राइस है। क्वार्टर टू में देखें तो चार हज़ार छः सौ बावन करोड़ रुपए का सेल्स रेवेन्यू इस कंपनी ने जनरेट किया था Yes Bank ने। वहीं क्वार्टर थर्ड में चार हज़ार आठ सौ अंठानवे करोड़ हो गया और क्वार्टर फोर में देखें तो चार हज़ार नौ सौ अड़तालीस करोड़ रुपए का रेवेन्यू Yes Bank लिमिटेड ने जनरेट किया है। प्रॉफिट की बात करें तो क्यू टू में यानी क्वार्टर टू में 226 करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट हुआ था और क्वार्टर थर्ड में बढ़कर दो सौ छाछठ करोड़ और क्वार्टर फोर में देखें तो तीन सौ सड़सठ करोड़ रुपए का नेट प्रॉफिट होता हुआ दिखाई दे रहा है। नेट एनपीए लगातार गिर रहा है, ग्रॉस एनपीए लगातार गिर रहा है और बैंक का ईपीएस अर्निंग पर शेयर धीरे धीरे बढ़ रहा है। एफआईआई की हिस्सेदारी तकरीबन 11.37 परसेंट के करीब में है। डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर की होल्डिंग 43.93 परसेंट के करीब में है और पब्लिक के पास 44.70 परसेंट का स्टेक है। लेकिन टेक्निकल चार्ट की बात करें, टेक्निकल चार्ट पर आप देखने की कोशिश करें तो Yes Bank लिमिटेड का जो मेजर सपोर्ट लेवल है वो है दोस्तों बारह रुपये पचास पैसे और जो सबसे इम्पोर्टेंट और तगड़ा रजिस्टेंस लेवल है वो है दोस्तों पंद्रह रुपये, क्योंकि पंद्रह रुपये के लेवल पर जाता है फिर वहाँ से वापसी हो जाती है। लेकिन जब तक पंद्रह रुपये के लेवल के ऊपर Yes Bank लिमिटेड का शेयर सस्टेन नहीं करेगा तब तक आपको बीस रुपये का लेवल देखने को नहीं मिलेगा। और पिछले हफ्ते देखें तो लगातार इसमें बड़ी मात्रा में जो है खरीदारी शुरू हो चुकी है। तो ये जो शेयर इसके दिन पलटेंगे या नहीं ये तो समय बताएगा। आपको बस इतना करना है, आपको इस शेयर में थोड़ा और सा और थोड़ा सा वेट करना चाहिए, क्योंकि अभी जल्दबाजी ठीक नहीं रहेगी। इसके क्यू वन के नंबर एक बार देख लीजिए कि कैसे आते हैं, उसके बाद आप निवेश करें तो बेटर रहेगा। वीडियो पसंद आए दोस्तों तो वीडियो को लाइक कीजिए और इस मुहिम में मेरा साथ देने के लिए प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।